नमस्ते, मैं कैंसर हूँ। आप लोग कैसे हो? जरूर मजे में होंगे, क्योंकि अभी मैं जो नहीं हुआ हूँ। क्या हुआ, डर गए क्या? डरने का नहीं रे बाबा, मैं तुमसे तुम्हारा बैंक बैलेंस, प्रॉपर्टी कुछ नहीं मांगूंगा। मैं इतना बड़ा बीमारी हूं कि तुम्हारे प्रॉपर्टी को क्या करूंगा रे बाबा। अपन को बस तुमसे एक ही चीज मांगता, और वो है तुम्हारा जान। ऐसे छुपके से तुम्हारे शरीर में घुसूंगा, तुम्हारे शरीर में रहूंगा, बल्कि वहीं पे बस ही जाऊंगा। बट हाँ, तुम्हारे शरीर में जो व्हाइट ब्लड सेल्स है ना, और कोई डिफेंस सेल्स जो तुम लोगों का इम्यूनिटी बढ़ाता है, वो ना बहुत चिक चिक करता है मेरा साथ। मेरे को वो तुम्हारे शरीर में बसने नहीं देता। हाँ, जब ये व्हाइट ब्लड सेल्स और उसकी पूरी पलटन तुम्हारे शरीर में से कम होने लगते हैं किसी वजह से, जिससे कि तुम लोगों का इम्यूनिटी कम होने लगती है, तब मेरे को आसानी रहती है तुम्हारे शरीर में पनपने में। कि तुम लोग मेरी बात इतनी ध्यान से सुनी रहे हो तो मैं तुमको अपनी स्टोरी सुनाना चाहता हूं। ज्यादा बड़ा कहानी नहीं है, बोले तो शॉर्ट स्टोरी। मैं पहले बहुत अकेला और लाचार था, क्योंकि मेरे को कोई बॉडी ही नहीं मिल रही थी बसने के लिए। मेरे को शर्मा जी मिले, उसके शरीर में बहुत ही कम व्हाइट ब्लड सेल्स थे, जिसके वजह से उनकी इम्यूनिटी कम हो रखी थी।
पर शर्मा जी को क्या, वो तो मेरे पे ध्यान ही नहीं देते, खुक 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 करके खांसते रहेंगे। सर में दर्द भी रहता है उनको, उनका घाव भी नहीं भर रहा था। बुखार और इन्फेक्शन में पड़े रहने का उनका तो रोज का प्रोग्राम ही था। जीभ और मुंह में लाल और सफेद धब्बा, और ये सब उनके दो हफ्ते से ज्यादा चल रहा था। पहले कितने फुर्तीले थे शर्मा जी, हाँ अब कैसे बेड पे पड़े रहता है। पर शर्मा जी टस से मस ना हुए, एक बार भी नहीं गए डॉक्टर के पास चेकअप के लिए। उनको लगा आप उन तो कोई छोटी बीमारी है, यूं ही चुटकी बजा के ही ठीक हो जाएगा। कैंसर नाम सुन के जोडियाक साइन समझा क्या? डिजीज हूं मैं, मैं झुकेगा नहीं। अभी शर्मा जी को तो टाटा बाय बाय हो गया। फिलहाल मैं मिस चित्रा का शरीर में रह रहा हूं, दो हफ्ते होने को आए। आह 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 आह, आह, मेरे को क्या हो रहा है? इतना दर्द क्यों हो रहा है मेरे को? चित्रा, तुम यहां कैसे आए?
कैंसर, मैं शर्मा जी के जैसे नहीं हूँ। मैंने सही वक्त पे अपनी हेल्थ की केयर ली और अपने हेल्थ के प्रति केयर गैप को क्लोज किया।
पर कैसे?
मैंने सही टाइम पे जाके डॉक्टर से चेकअप करवाया और अपने हेल्थ केयर को नेग्लेक्ट नहीं किया। मैंने एक्सरसाइज और योगा करके हेल्दी बॉडी वेट मेंटेन किया। अपने खाने में एंटीऑक्सीडेंट्स से भरपूर सब्जियां और फल जैसे गाजर, टमाटर खाना शुरू किया। तो कैंसर, अब तुम्हारा टाइम आ गया है टाटा बाय बाय कहने का।
नहीं।
तो इस तरह आप भी अपने हेल्थ के प्रति केयर गैप को कम करके कैंसर से बच सकते हैं। साथ ही में एक जिम्मेदार नागरिक के नाते आप गांव और शहर में जाके लोगों को कैंसर के बारे में जागरूक कर सकते हैं। एक चीज़ याद रखिएगा, कैंसर कभी किसी के बीच भेदभाव नहीं करता। तो आइए सब मिलके इस कैंसर नामक बीमारी से लड़े और सही टाइम पे अपना इलाज करवा के अपने हेल्थ केयर को नेग्लेक्ट ना करके इस कैंसर की लड़ाई में जीत हासिल करें।
तो दोस्तों, कैंसर से बचने के लिए आज ही शपथ ले। Let's close the care gap.